हेलो जी नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalks। Bigg Boss 16 का आज का एपिसोड यानी शनिवार का वार, जो कि साम दाम दंड भेद स्पेशल एपिसोड था, जहां पर सलमान खान ने साम दाम दंड भेद तो कम अपना प्रचंड लेवल का दोगलापन भर भर के दिखाया। और ये सलमान खान का दोगलापन देख करके आयरनी जो है ना, विडंबना, उसने भी कहीं ना कहीं सोलहवां सीजन है तो सोलहवें माले से कूद करके आत्महत्या कर ली, बिकॉज सलमान खान का जो प्रचंड लेवल का दोगलापन था और जो हिपोक्रेसी थी, ये देखना आयरनी की बस की बात नहीं थी। बताइए, वो सलमान खान जिसने पिछले सीजन में कोई मौका नहीं छोड़ा था उमर रियाज, डॉक्टर उमर रियाज को हर एक पॉसिबल तरीके से जलील करने का, बैश करने का, और अपने, अ, सलमान खान के तेवर देखे ही होंगे, तुम साले डॉक्टर, तुम साले डॉक्टर, बाहर में यही करते हैं क्या, तुम्हारी फैमिली में यही है क्या, वायलेंट वायलेंट। सलमान खान का जो टोन था उमर के अगेंस्ट एंड सलमान खान का जो टोन था यहाँ पर शालीन के अगेंस्ट, इसमें ज़मीन आसमान का अंतर था और सलमान खान के माइंडसेट में भी ज़मीन आसमान का अंतर था। आज सलमान खान जितनी बड़ी बड़ी बातें कर रहा था ना कि ये दूसरे पेशे की रिस्पेक्ट करो, डॉक्टर का जो पेशा होता है वो तो सबसे, अ, महान होता है। शालीन, आपने जिस तरह से अभद्र भाषा का प्रयोग एक डॉक्टर के अगेंस्ट किया है, क्या इसी तरीके से आप एक पुलिस वाले के सामने, लॉयर के सामने, वकील के सामने या फिर आर्मी नेवी वाले के सामने करके देखो, वो बत्ती सी तोड़कर आपके हाथ में रख देंगे या फिर मिरॉड तो आपको कोर्ट कचहरी में खींच लेंगे। एक डॉक्टर ही है जो कि सुन लेता है, बर्दाश्त कर लेता है, एंड ये सारी चीज़ें एक डॉक्टर जो रहता है वो कैसे झेल लेता है, बर्दाश्त कर लेता है, ये सब आपको देखना है तो बिग बॉस 15 के एपिसोड, स्पेशली वीकेंड के एपिसोड देख लीजिए, जहां पर सलमान खान ने न सिर्फ खुद बल्कि गीता द नचनिया कपूर को बुला करके उमर रियाज के प्रोफेशन, फैमिली, हर चीज़ को कहीं ना कहीं ह्यूमिलिएट करने की कोशिश की थी। खैर, यहाँ पर इस एपिसोड में सलमान खान अपना दोगलापन शुरू करे, इसके पहले वो साम दाम दंड भेद का एक शुगुफा छोड़ के रख देता है। एंड इसके तुरंत बाद हमें दिखाई देता है सुम्बुल का, टीना का और इनका देखा एक ख्वाब, तो ये सिलसिले हुए। तो ये जो सिलसिले पार्ट 16 चल रहा है ना, यहाँ पर हमें लगा था कि सुम्बुल थोड़ी सयानी होगी, उनके पिताजी ने जो बातें उन्हें सिखाई होंगी वो उस पर अमल करेंगी। उनके पिताजी एक ही बात कहना चाहते थे इनडायरेक्टली कि आप, अ, सुम्बुल बेटा, आप जो हो छोटी बच्ची हो और आप दूध पीती बच्ची हो, आपको का-, पोगो या फिर कार्टून नेटवर्क के शो में जाना था, लेकिन आप इतनी सयानी थी कि आपने बोला नहीं वो तो बच्चों के शो है, मुझे बड़ों के शो में जाना है। एंड बड़ों के शो में बड़ों की तरह नहीं, आप तो बच्चों की तरह ही बिहेव कर रही हो। तो पापा आए ट्यूशन देने, उसके पहले शेखर सुमन आए थे पिछले वीक, सलमान खान ने हिंट दी थी, कॉलर्स भी आए थे, लेकिन नहीं। लेकिन ये जो सुम्बुल नाम की छोटी बच्ची है जिसे उसके पीआर वाले सुम्बुल शेरनी, Sumbul is the queen, Sumbul is the boss, भाई मैं यही सोच करके कंफ्यूज हो जाता हूँ कि कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं। एक ऐसी छोटी बच्ची जिसे कोई सी सीधी बात समझ में नहीं आती है, उस छोटी सी बच्ची को लोग शेरनी बोल रहे हैं, टीआरपी क्वीन बोल रहे हैं, बॉस बोल रहे हैं। अरे भाई साहब, लगता है सुम्बुल की जो फैमिली है वो पानी की तरह पैसा बहा रही है पीआर के ऊपर। तो सुम्बुल के जो फैंस हैं उन्हें बार बार सुम्बुल जो है वो शर्मिंदा कर रही है। और जिस तरह से एपिसोड के टुवर्ड्स द एंड अर्चना बोली कि क्या मतलब सब मिट्टी कर दिया, पानी फेर दिया इसने, तो इसके पापा जो एक घंटे का मोनोलॉग दे करके गए थे, सुम्बुल ने तो मतलब अपने पापा की बातों को सिरे से मतलब खारिज कर दिया और वापस से वो शालीन के और टीना के पास जाकर के बैठ गई। वैसे ये जो एपिसोड था यहाँ पर सलमान खान ने अपना दोगलापन दिखाया, शालीन को अच्छे खासे तरीके से सुना दिया। अच्छे खासे तरीके से मतलब वो टिपिकल सलमान वाला स्टाइल नहीं था, Salman the counsellor, Salman the सत्संगी बाबा। और ये बात तो मैं पहले भी कह चुका हूँ और इस एपिसोड में भी आपने देख ली कि सलमान सिर्फ इंपॉर्टेंट मुद्दे ही पिक करेंगे, बाकी का काम या तो किसी की फैमिली। अब मुझे सुनने में आया है कि भैया टीना को जिस तरह से सुम्बुल के पापा ने खरी खोटी सुनाई है, तो क्या पता अगले वीकेंड हमें टीना के पप्पा देखने को मिल जाए। तो अब यही हुआ करेगा वीकेंड का वार, मतलब परिवार परिवार परिवार, वीकेंड का वार विद कंटेस्टेंट का परिवार। एंड परिवार में कौन आएंगे? कभी सुम्बुल के पापा तो ऑलरेडी आ चुके हैं, टीना के पापा, निमृत के पापा, प्रियंका के पापा और साजिद के पापा। नहीं, साजिद के पप्पा नहीं, साजिद की तो बड़ी दीदी आएंगी ना, फराह खान आएंगी। तो कैसे यहाँ पर बिग बॉस के नाम पर, वीकेंड के नाम पर, शनिवार का वार, साम दाम दंड भेद के नाम पर सिर्फ और सिर्फ इन लोगों ने खाना पूर्ति करके रख दी है। ठीक है, सलमान खान ने शालीन को आईना दिखाया, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, लेकिन जिस तरीके से ये जो बातें सलमान खान आज कर रहे थे, ये जो मेडिकल पेशा जो होता है और जो दूसरे पेशे होते हैं एक्टर के अलावा, एंड सलमान खान ने फ्लो फ्लो में एक एग्जाम्पल दिया कि शालीन आपको कैसा लगेगा अगर आपकी एक्टिंग के प्रोफेशन पर कोई जाए तो। मतलब एक्टर का जो प्रोफेशन वो इतना महान है कि उसके खिलाफ सलमान खान एक शब्द नहीं सुनेंगे। उन्होंने अपना एग्जाम्पल दिया था कि उन्हें तो बहुत बुरा लगेगा अगर कोई बोले ये तुम साले एक्टर हो क्या, लेकिन यही सलमान किसी को उसके मुंह पर बोल सकता है तुम साले डॉक्टर हो, तुम साले डॉक्टर हो, यही करते हो क्या। तो सलमान खान का यहाँ प्रचंड दोगलापन था। जिस तरीके से सलमान खान ये दोगलापन दिखा रहा था, मैं बार बार यही सोच करके अचंभित हो जाता हूँ कि मीडिया के वो लोग जो बिग बॉस के लॉन्च इवेंट में जाते हैं, मीडिया के वो लोग जो सलमान खान से सवाल जवाब करते हैं, वो लोग बिग बॉस के बारे में सवाल जवाब क्यों नहीं करते सलमान खान से? सलमान खान ने पब्लिक को मिसलीड करा ऑडिशन के नाम पर, उसके बारे में कोई सवाल जवाब नहीं। इनफैक्ट मैंने जो कंप्लेंट फाइल की है साइबर क्राइम में, वो पता नहीं अब तक पेंडिंग में ही चल रही है। पैसे वाले लोगों के खिलाफ, पावरफुल जो लोग होते हैं उनके खिलाफ सिस्टम कैसे लाचार हो जाता है, आपको समझ में आ रहा है। मीडिया के वो लोग जो कहते हैं मोदी जी प्रेस कॉन्फ्रेंस करो, तीखे सवालों के जवाब दो, लेकिन वही पत्रकार सलमान से तीखे सवाल के रूप में क्या पूछते हैं? सलमान शादी कब करने वाले हो, सलमान शहनाई कब बजने वाली। सलमान खान से तीखे सवाल कोई नहीं करता। एंड मेरे जैसे लोग जो कि न सिर्फ सलमान खान से सवाल जवाब बल्कि सलमान खान की आंखों में आंखें डालकर तीखे सवाल पूछने का मादा रखते हैं, सलमान खान को आईना दिखाने का मादा रखते हैं, हम जैसों को कोई सपोर्ट नहीं करेगा। सपोर्ट से याद आया भाई, प्लीज़ लाइक कर दीजिए यार, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, एक लाख सब्सक्राइबर तक कैसे भी करके पहुंचना है यार, तो प्लीज़ सपोर्ट करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपने नहीं किया है तो भर भर के लाइक कीजिए यार, पाँच हज़ार दस हज़ार इतना मतलब उस तादाद में तो लाइक जाना ही चाहिए। अगर दस हज़ार व्यूज़ आ रहे तो यार पाँच छः हज़ार लाइक तो होने चाहिए। अभी हज़ार दो हज़ार की उसमें नंबर्स में लाइक आ रहे हैं, लाइक का रेशियो बढ़ाइए, ठीक है। तो हम कहाँ थे? हाँ, सलमान से सवाल जवाब की हम बात कर रहे थे। खैर यहाँ पर एपिसोड जब शुरू होता है तो सुम्बुल, टीना और इनके बारे में जैसे कि मैंने कहा, वहाँ पर ये जो टीना ने फसाद की शुरुआत करी थी, टीना ही तो थी जिसने कहा था कि शालीन तुम्हारे और सुम्बुल के बीच में कुछ चल रहा है क्या? तो यहाँ पर ये बात जब ये कौन थी, सृजिता, जो कि एलिमिनेट हो गई, सृजिता बोलती है कि टीना ने मस्ती मजाक में बोला होगा। अब यहाँ पर सृजिता जब ये बात कर रही थी वहाँ पर निमरत भी बैठी थी, मेरी प्यारी निम्मो, निम्मो कितनी दोगली है, आपको मैं साबित करके बताता हूँ। यहाँ पर जब ये सृजिता कह रही थी यार टीना ने मस्ती मजाक में ये बोल दिया होगा कि सुम्बुल तेरे पे फिदा है, ये है वो है। अब वहाँ पर टीना की इस मस्ती मजाक को निमरत मैडम जो है ना वो बचकांड या फिर बचकांडी हरकत बोलती हैं, वो भी एक नहीं 3 से 4 बार बोलती हैं। और ये सीन मैंने कम से कम 2 से 3 बार रिवाइंड करके देखा है, बिकॉज निमरत जो है, जिसने कि कल के एपिसोड में जब ये चुगली की बात हुई थी तो सलमान ने कहा था कि निमरत बड़ी बचकांडी बचकांडी ऐसे कुछ बोला था ना टीना के बारे में, और, और ये निमरत बोली थी नहीं ये बचकांड शब्द तो मैं इस्तेमाल ही नहीं करती, ये शब्द मेरा है ही नहीं। लेकिन इस एपिसोड में निमरत ने बचकांड शब्द 3 से 4 बार इस्तेमाल किया है और अगर आप मिस कर गए हो तो दोबारा जाके देखिएगा। ये जो जब बेडरूम एरिया में शालीन कह रहा था कि हर पॉसिबल वे से लड़का ही गलत होता है, मेरी फैमिली है, ये है वो है, 8 साल का बच्चा है, क्या असर पड़ेगा, ये वो, मेरी तो इज्जत की वॉट लग के चली गई है, दुनिया भर का जब ये बातें होती हैं, वहीं पर ये सृजिता कह देती है कि टीना ने मस्ती मजाक किया होगा, तो निमरत कहती है ये मस्ती मजाक बचकांड हरकत है, ये बचकांडी हरकत है, इसीलिए मैं बचकांडी हरकतें पसंद नहीं करता हूँ, ये बचकांड हरकत है। लेकिन यही निमरत कल के एपिसोड में बोली थी ये बचकांड शब्द तो मेरा है ही नहीं, मैं ऐसी बचकांड शब्द इस्तेमाल ही नहीं करती हूँ। तो कितनी दोगली है ये निमरत। लेकिन इस निमरत का दोगलापन सलमान खान ने बिल्कुल Expose नहीं करा। इस निमरत के जो ब्लंडर थे, जैसे कि कैप्टनसी का ब्लंडर, संचालन का ब्लंडर, ग्रुपिज्म खेलने का ब्लंडर, अपनी मर्जी चलाने का ब्लंडर, अदरक के ऊपर फसाद करने का ब्लंडर, तो इतने सारे ब्लंडर थे इस निमरत के, लेकिन निमरत को बिल्कुल Expose नहीं किया गया। सौंदर्या ने जो चुगली करी थी जिसके ऊपर प्रियंका ने ओवर रिएक्ट करा, यहाँ पर सौंदर्या को और ज़्यादा Expose किया जा सकता था, जिस तरह से वो 3 लड़कों का काट रही, स्पेशली गौतम, जो कि प्यार इश्क मोहब्बत, जब ये गौतम आया था तो इसने बड़ी बड़ी बातें करी थी ना, सर मोहब्बत तो बहुत कर ली, अब प्यार करना है। और यहाँ मुझे लग रहा है कि वो प्यार में अंधा हो चुका है, इस कदर अंधा हो चुका है कि ये घनघोर लेवल से गलत जा रही निमरत और सौंदर्या को भी ये गौतम सपोर्ट एंड जस्टिफाई करता है। अब यहाँ सपोर्ट एंड जस्टिफाई से एक पॉइंट और याद आया मुझे, जब ये सृजिता कहती है ना कि टीना मस्ती मजाक में बोला था और निमरत बोली बचकांड, तो वहाँ पर जब शालीन भड़क जाता है कि यार ऐसा क्यों वैसा क्यों, सपोर्ट क्यों नहीं करा, मेरे को बताया क्यों नहीं, तो निमरत क्या बोलती है, यार शाह आप हमारे फ्रेंड हो, इसका मतलब ये थोड़ी ना कि हम गलत में भी आपको सपोर्ट कर देंगे। ये पॉइंट याद रखिए। निमरत कहती है कि शाह आप गलत हो और जस्ट बिकॉज हम आपके दोस्त हैं तो ऐसा थोड़ी ना कि गलत को भी हम सही बोल देंगे। लेकिन जब ये तराजू के पलड़े वाली जो टास्क हो रही थी, अगेन मेकर्स कैसे प्रियंका वर्सेस निमरत थोप रहे हैं, जहां पर प्रियंका एक तरफा जीत जाती है, तो वहां पर हमने देखा कि निमरत जो कि दोगली है, कनिंग है, झूठ बोलती है, थूक चाटती है, ब्लंडरबाज कैप्टन, ब्लंडरबाज संचालन और घनघोर लेवल की बायस। लेकिन यह निमरत जो कि शालीन को बोल रही थी कि जस्ट बिकॉज आप हमारे दोस्त हो तो गलत में थोड़ी सपोर्ट कर देंगे, लेकिन यहाँ पर कैसे निमरत को गलत होते हुए भी सौंदर्या ने सृजिता ने और ये कौन था, गौतम, बिल्ली अगर आंख बंद कर लेती तो बाहर अंधेरा नहीं हो जाता, बड़ी बड़ी बातें करने वाला गौतम। तो यहाँ पर कैसे गलत जा रही निमरत को भी कुछ लोगों ने वोट दिया। अब यहाँ पर कई लोग ये भी कह सकते हैं कि भाई दूसरे ग्रुप में भेड़ चाल है, लेकिन एक चीज़ तो है कि निमरत वर्सेस प्रियंका में अगर हम देखें, हालांकि ये दोनों ही कलर्स के फेसेस हैं, दोनों ही कलर्स की बहुएं हैं, लेकिन अगर इन दोनों का एक फेयर मुकाबला हो, जो कि हमने देखा है इस वीक, वहाँ पर हर एक मुकाबले में प्रियंका भारी पड़ी है। चाहे वो जो कैप्टनसी टास्क जहाँ पर निमरत ने अपने रूल बना लिए थे संचालक के तौर पर, जबकि बिग बॉस ने कहा था कि आप किसी का भी सामान ला सकते हैं, निमरत अपने रूल थोप रही थी, वहाँ पर प्रियंका ने निमरत की बोलती बंद कर दी। शेखर सुमन वाला जो सेगमेंट था वहाँ पर प्रियंका ने निमरत की बोलती बंद कर दी। एंड यहाँ पर ये जो तराजू का पलड़ा था, यहाँ पर भी प्रियंका जीत गई और निमरत हाथ मलते रह गई। लेकिन एक बात और है जो कि आपको ध्यान देनी चाहिए, जैसे बिग बॉस 14 में एप्पल कपल था, रुबीना के साथ अभिनव आया हुआ था, हालांकि रुबीना वहाँ कुछ कर नहीं रही थी, इसके बावजूद उसे बॉस लेडी बोला जाता था, जबकि यहाँ पर प्रियंका थोड़ा बहुत कंटेंट भी देती है। एंड जैसा कि अर्चना बोली, एंड जैसा कि अंकित भी बोला, एंड जैसा कि शिव वगैरह भी बोले कि प्रियंका जो भी है वो इंसाफ का साथ दे देती है। एंड प्रियंका की इस क्वालिटी से मैं कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंप्रेस्ड हूँ। अब आप कहेंगे भाई वो कलर्स फेस है, तो मेरा जवाब होगा भाई साहब यहाँ पर इस सीज़न में इतने सारे कलर्स फेसेस हैं, इतने सारे कलर्स फेसेस हैं और आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इनफैक्ट मैं खुद कंफ्यूज हो जाऊंगा कि किसको सपोर्ट करूं, किसको ट्रोल करूं, बिकॉज मैं अच्छे से जानता हूं यहां पर कलर्स फेसेस ही आगे जाने वाले हैं। लेकिन इतने सारे कलर फेसेस में कुछ घटिया हैं तो कुछ अच्छे भी हैं। मैं ये बात अच्छे से जानता हूं कि प्रियंका और अंकित साथ में आए तो प्रियंका को एक मॉरल सपोर्ट भी है, उसको हर तरीके से मेकर्स थोप भी रहे हैं ऑडियंस के ऊपर, लेकिन कहीं ना कहीं वो जो थोपना है उसको कुछ हद तक ही प्रियंका जस्टिफाई भी कर रही है। निमरत के जैसे नहीं कि निमरत को इतने मौके मिले इसके बावजूद वो कुछ नहीं कर पाई, हर बाजी वो हार गई, जबकि प्रियंका कहीं ना कहीं खुद को साबित भी कर रही है। एट द सेम टाइम मैं एक बात और कहना चाहूँगा, जिस तरह से अंकित की माँ के बारे में सौंदर्य ने कहा था, वहाँ पर अंकित इतना आग बबूला नहीं था जितना प्रियंका गई थी। तो प्रियंका के कम से कम पचास रुपये तो कटने चाहिए उस ओवर एक्टिंग के, अदरवाइज प्रियंका काफ़ी डिसेंट लग रही है, उसकी कुछ क्वालिटी से मैं रिलेट कर सकता हूं। अब यहाँ पर ये सिद्धार्थ मल्होत्रा और ये रकुल प्रीत आए अपनी पिक्चर का प्रमोशन और बुर्गीज बुर्गीज बुर्गीज, तो यहाँ पर कुछ फन एक्टिविटीज़ हुई जहाँ पर इसके MC Stan के लिए उसकी माँ का कॉल आता है। उसके पहले वो असली नकली वट वाला और फुसकी, जब ये फुसकी वाला लॉकेट पहनाता है उसको सुम्बुल को, तो सुम्बुल को देखा था आपने कैसे मतलब ओवर स्मार्ट बन रही थी कि मुझे फुसकी क्यों दे दी। अरे तू फुसकी है, तेरे पापा तेरे को इतना ट्यूशन दे के चले गए, पिछले वीक तेरे को इतने हिंट मिले और ये सारे हिंट इसीलिए मिले थे कि तुम टीना और शालीन से दूर रहो। लेकिन सुम्बुल तो छोटी बच्ची, तुमने तो अपने पापा की भी नहीं सुनी क्योंकि तुमको वही करना है जो तुम्हारे दिल में है। अब कई लोग जैसे एंडी जैसे लोग या जो एक्स कंटेस्टेंट हैं वो सब इसको क्यूटनेस का झरना, वो प्योर सोल है, वो प्योर हार्ट है। तो वो तमाम लोग जो बिग बॉस के जो कंटेस्टेंट होते हैं, जो कि एक्चुअली में किसी न किसी टीवी चैनल की बहू रह चुके हैं, जमाई रह चुके हैं, दामाद रह चुके हैं, ये कहीं से कहीं तक क्यूट नहीं होते हैं, ये क्यूट नहीं, ये क्यू से चलने वाले होते हैं, इन्हें इनपुट मिलते रहते हैं। एंड अगर आप सुम्बुल को यहाँ पर प्योर हार्ट बोल रहे हो या फिर छोटी बच्ची बोल रहे हो तो भाई अपने घर ले जाओ और वहाँ पे प्योर हार्ट का झरना बना करके या लॉकेट बना करके या छोटी बच्ची के पालने में उसको लिटा दो। बिकॉज सुम्बुल छोटी बच्ची है नहीं, वो प्रिटेंड करती कभी कभार खुद को छोटी बच्ची, एट द सेम टाइम वो खुद को एक मेच्योर महिला के तौर पर भी प्रस्तुत कर देती है। जब वो एंट्री हुई थी ग्रैंड प्रीमियर में तब उसने खुद को कितना मेच्योर समझदार दिखाया था और दो दिन बाद रोने लग गई थी कि यार मेरे को छोटा बच्चा समझते हैं, फिर वो बोलती है मैं रोएगा नहीं, सबको रुलाएगा, सब मुझे छोटा बच्चा समझते हैं, अभी मैं बड़ा हो गया। फिर वो टेबल पे खड़ी हो जाती है, आप सुनते क्या, आप सुनते क्या। तो वो चित भी अपनी रखती है, पट भी अपनी रखती है। सुम्बुल भी सौंदर्य जैसी ही है, बड़ी बड़ी बातें वड़ा पाव खाते। वैसे यहाँ एपिसोड में सलमान खान ने ये डायलॉग बोला था, बड़ी बड़ी बातें वड़ा पाव खाते वाला। तो यहाँ पर सांबा और वो सुम्बू को फुसकी का वो लॉकेट मिलता है, शालीन को नकली का, साजिद को असली का, और Shiv Thakare को वट वाला जो लॉकेट था वो मिल जाता है। लेकिन इस Shiv Thakare जिसको वट वाला लॉकेट दिया था MC Stan ने, उस Shiv Thakare को इतना ये लोग दिखाते हैं ही नहीं। उसके बाद सलमान खान बोल देते हैं कि यहाँ पर कोई भेदभाव नहीं होता है। जिस तरह से सलमान लेक्चर दे रहा था ना कि आप सबकी सेफ्टी हमारी जिम्मेदारी है, आप जितने भी Contestant हैं इनकी सिक्योरिटी कहिए, इनकी देखभाल या फिर इनके चीज़ों का ख्याल, मेडिकल कंडीशन का ख्याल ये हम रखते हैं, तो हमारी इंटीग्रिटी पर कोई सवाल नहीं उठा सकते आप लोग। आपकी इंटीग्रिटी क्या है हमको सबको समझ में आ रहा है। आप पब्लिक के ऊपर कलर्स की दो बहुएं थोप रहे हो, इस एपिसोड में भी थोप दिया। एंड जिस तरह से कल निमरत के लिए कुछ क्वेश्चन आंसर आएंगे वहां पर भी प्रियंका वर्सेस निमरत हो ही जाएगा इनडायरेक्टली, अगर डायरेक्टली ना सही तो। तो ये जो दो वीक हो चुके हैं यहाँ पर निमरत वर्सेस प्रियंका ही चल रहा है। पहले तो सृजिता और टीना को लाए मेकर्स सो दैट इनकी फाइट होगी, मजा आएगा, लेकिन नहीं, वो प्लान बैकफायर हो गया और सृजिता एलिमिनेट हो गई। फिर मेकर्स ने सोचा होगा कि जो इमली है इससे प्रोमो बनवा देंगे। एंड जिस तरीके से सुम्बुल के जो प्रोमो कटे थे ना ये Bigg Boss 16 स्टार्ट होने से पहले, इस जंगल के हम दो शेर, चल घर जल्दी हो गई देर, इमली का बूटा बेरी का पेड़, ऐसा करके इसके इमली के प्रोमो कटे थे। तो उस प्रोमो को आई थिंक इस हिसाब से काटा गया था कि इस जंगल के हम दो शेर, तो या तो सुम्बुल को शेरनी के तौर पर प्रस्तुत किया जाए, जो कि ऑलरेडी आप देख रहे हैं कि ट्विटर पर सुम्बुल शेरनी ऐसे करके या सुम्बुल बॉस ऐसे जो ट्रेंड है ट्रेंड करवा रही है सुम्बुल की पीआर टीम। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि या तो निमरत या प्रियंका इनकी हिट लिस्ट में थी और उसके वर्सेस ये लोग सुम्बुल को रखना चाहते थे, लेकिन सुम्बुल जो है वो मतिमंद वाले मोड में चलेगी, छोटी बच्चे वाले मोड में चलेगी। तो यहाँ पर जानबूझ करके सुम्बुल को पंप कराने की कोशिश की जा रही है सो दैट वो एक सेटबैक जो मिला है उससे वो अमेजिंग कमबैक करे। ये सारा ताना बाना एक सोची समझी प्लानिंग का हिस्सा है। अदरवाइज मैं नहीं समझता कि सेकेंड वीक में किसी के पिताजी को आप बुलाओ, उसके बाद बोल दो कि इस शो में कुछ भी स्क्रिप्टेड नहीं होता है, यहाँ स्वेच्छा से सब चलते हैं। अगर स्वेच्छा से ही चलना है, जो कि सुम्बुल ऑलरेडी स्वेच्छा से ही चल रही है, क्या फ़ायदा हुआ? आपने सुम्बुल के पिताजी को बुला लिया, इतने सारे हिंट दिलवा दिए, लेकिन उस लड़की को करना वही है। उसके बाद आप बोल दोगे कि 18 साल की है, छोटी है, 18 साल की है, छोटी है, तो इतने छोटे बच्चों से तो एक्टिंग भी नहीं करवानी चाहिए।
अगर वो एक सीरियल में अच्छी मेच्योर महिला का किरदार निभा सकती है, दो साल अपनी छोटी बहन का ख्याल रख सकती है, तो वो कहीं से कहीं तक छोटी बच्ची तो है नहीं। खैर, यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपके सामने हाईलाइट करना चाहूँगा, SajidKhan, जिनको कि असली का टैग मिला। SajidKhan घर के सबसे बड़े हैं और सबसे समझदार भी हैं। Salman Khan की बातों का उन्होंने काफ़ी अच्छे से जवाब भी दिया था कि सलमान भाई मुझे लग रहा है कि सुम्बुल खोई खोई से लग रही है, ये है वो है। मेरे पास कुछ ट्वीट्स आए थे जहां पर मुझसे ये कहा गया कि भाई डीएसके लाइव फीड में SajidKhan कहीं नहीं दिखता है, क्या वो निकल गया? लेकिन SajidKhan कहीं नहीं गया है, गई है तो श्रेजता गई है। अब SajidKhan क्यों नहीं दिखते थे आपको पता चल गया होगा, नहीं पता तो मैं बताता हूँ कि एक ट्विटर हैंडल है द फॉक्सी करके, जो कि सार्कास्टिक तरीके से न्यूज़ वगैरह प्रेजेंट करता है। तो उन्होंने ना SajidKhan के ऊपर एक ट्वीट कर दिया कि अब बिग बॉस की जितनी भी फीमेल्स हैं ना, उन्होंने मी टू कंप्लेंट फाइल कर दी। ये ट्वीट अंदर तक कैसे गया, SajidKhan को कैसे पता चला? क्योंकि SajidKhan ने कुछ साइन वगैरह किया होगा, तभी उनकी जो लीगल टीम है उन्होंने द फॉक्सी को एक लीगल नोटिस भेज दिया है। तो अब आप सबको पता चल रहा होगा कि SajidKhan लाइव फीड में क्यों नहीं दिखते थे, बिकॉज वो कन्फेशन रूम में जाते हैं, उनकी लीगल टीम आती होगी, उन्हें ट्वीट वगैरह दिखाती होगी और उसके बेसिस पर SajidKhan ने अप्रूवल दिया होगा कि वो जाओ भैया द फॉक्सी के अगेंस्ट लीगल नोटिस भेज दो। तो कैसे बिग बॉस के अंदर अलग ही गेम चलता है, पब्लिक को बोल दिया जाता है कि वो रियलिटी शो है, जबकि अंदर सारी चीज़ें पता चलती रहती है। ट्विटर के रिएक्शंस, किसने क्या ट्वीट कर दिया, चलो लीगल नोटिस भेज दो। और ऐसे ही बिग बॉस 15 के अंदर तेजस्वी उर्फ फेकस्वी के लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था शीतल मैया की कृपा से, और नागिन 6 का जो था कॉन्ट्रैक्ट वो भी बिग बॉस में ही साइन हुआ था, एंड नागिन 6 का जो प्रोमो था वो भी बिग बॉस के अंदर ही शूट किया गया था। तो कैसे रियलिटी शो के नाम पर ये सारे मिलकर हमको सी एच यू बना रहे हैं, आपको अब तो समझ में आ ही जाना चाहिए। लेकिन मुझे पता है कि जो दर्शक हैं, ज़्यादातर जो दर्शक है वो या तो दोस्तों दोस्तों को देखेंगे, या फिर एंडी ठुल्ले को देखेंगे, या फूफा फूफी को देखेंगे, जो कि गर्जी शेरनी, धाकड़ शेरनी, ये रोई तो वो रोया, देश रोया, ये वो। तो जो टीवी के जो दर्शक हैं ना, स्पेशली टीवी सीरियल्स के जो ऑडियंस है, उन लोगों को अच्छे तरीके से बेवकूफ़ बनाना जानते हैं ये बिग बॉस के एक्स कंटेस्टेंट। कुछ दोस्त दोस्त क्यूटनेस का झरना, लेट्स डिकोड, घंटा डिकोड कर लोगे तुम तुम साले सब मेकर्स के पेरोल पर पलने वाले कीड़े मकोड़े हो। मेकर्स तुम लोगों को बोल देते हैं कि जाओ पब्लिक को मिसलीड करो, तुम लोग लग जाते हो, जबकि एक्चुअली में अगर आपके पास बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, आपके पास बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, तो ये आपकी ड्यूटी बनती है कि ऑडियंस के टेस्ट को अपग्रेड करो। एक फिल्म आई थी ना अभी चुप, जिसमें कि दुलकर का जो किरदार था ना वो साइको किलर का किरदार था, जो कि क्रिटिक्स, वो क्रिटिक्स जो कि गलत रिव्यू देते हैं उन्हें मारता रहता है। तो आई थिंक वो तमाम यूट्यूबर्स या रिव्यूअर्स जिनके बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, उनकी ये परम ड्यूटी बनती है कि मेकर्स की स्क्रिप्ट को, Salman Khan के दोगलेपन को और जिस तरह से कंटेस्टेंट वहाँ एक्टिंग करते हैं, इन चीज़ों को डिकोड करें और मेकर्स का जो प्लान है उसे Expose करें। लेकिन नहीं, वो ऐसा कुछ नहीं करेंगे। लेकिन नहीं, वो तो आपको लगा देंगे लाइन में कि जाओ वोटिंग ट्रेंड देखो, वोट करो, इस पर पोल पे जाओ, उस पोल पे जाओ, बीबी क्वीन ये कर लो, वो कर लो। भाई साहब, आप अपने समय और अपने पावर का सदुपयोग कब करेंगे, मेरे को तो यही समझ में नहीं आता। अच्छा, समय के सदुपयोग से मेरे को याद आया, Salman Khan ने यहाँ पर बोला कि हम वीकेंड पर, मतलब ये शनिवार के वार में, सलमान वाले वार में, साम दाम दंड भेद के नाम पर सिर्फ इम्पॉर्टेंट मुद्दों को उठाएंगे। इम्पॉर्टेंट मुद्दे क्या?
मेडिकल एंड सुम्बुल। इसके अलावा घर में तो जैसे पूरे वीक कुछ हुआ ही नहीं। ये जो कैप्टनसी में निमरत ने जो घर को गंद खाना बना रखा था, संचालन में उसने ब्लंडरपंथी करी, सारी चीज़ें इग्नोर। जिस तरीके से यहाँ पर ग्रुप बंदी चल रही है, जिस तरीके से वो अब्दू का जो रील वगैरह बनाया था, जिस तरीके से घर दो हिस्सों में बट चुका है, मान्या कुछ कर नहीं रही हैं फिर भी घर में टिकी पड़ी हैं। जो नॉमिनेशन वगैरह हुआ था, गौरी और ये जो सृजिता, इन सब की जो फाइट हुई थी, किचन में इतना कलेश हुआ था, चिकन पर इतने मुद्दे बने, लेकिन ये सारी चीज़ें इग्नोर कर दी गई। लेकिन सलमान खान कहते हैं कि हम सिर्फ इम्पॉर्टेंट मुद्दे हाईलाइट करते हैं। इम्पॉर्टेंट मुद्दे क्या थे? तो ये सिद्धार्थ की और इसकी पिक्चर का प्रमोशन, या फिर वो जो गुजराती फिल्म है छेलो शो, आई थिंक मैंने नाम सही लिया है, मेरा गुजराती इतना अच्छा है नहीं, उस फिल्म का प्रमोशन जो कि इंडिया की ऑफिशियल एंट्री है ऑस्कर में। तो मतलब फिल्मों का प्रमोशन बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है सलमान खान के लिए। लेकिन घर के जो मुद्दे हैं, कौन सा कंटेस्टेंट झूठ बोलता है, निमरत जो कि इतनी ओपन झूठ बोलती है, बचकांड बचकांड उसका फेवरेट वर्ड है, और लेकिन बोलती है ये तो शब्द मैं जानती नहीं हूँ, इतनी दोगली को सलमान खान टोटली इग्नोर करते हैं। ये सौंदर्य है जो कि इतनी ज़्यादा इसने घटियापंथी करी, कोई बैशिंग वगैरह कुछ नहीं। इनफैक्ट इनका जो पूरा गैंग है ना, ये गौतम कहिए, शालीन कहिए, टीना, सौंदर्या, निमरत, ये डफर हैं, डम्ब डम्बर डम्बेस्ट से डम्बेस्ट कंटेस्टेंट भरे पड़े हैं उस ग्रुप में। लेकिन मैं जानता हूँ कि मेकर्स जानबूझ करके इनको ढील दिए जा रहे हैं सो that ये लोग खुद को ही इतना जलील कर दें ताकि पब्लिक खुद समझ जाए कि भैया ये कहीं से कहीं तक जीत के हकदार नहीं है। इसके अलावा कुछ और ख़ास चीज़ें तो हुई नहीं थी, जैसे कि मैंने कहा कि एपिसोड के एंड में ये जो अर्चना थी इसने ऑलरेडी बोल ही दिया। हालांकि साजिद, स्टैन और शिव जो है काफ़ी हद तक इसको सुम्बुल को जस्टिफाई कर रहे, सपोर्ट कर रहे, ठीक है यार पर्सनल मैटर, मैं ये मानता हूँ कि पर्सनल मैटर था। हालांकि मैं मानता हूँ कि अब ये चूंकि नेशनल टीवी पर ये सारे मुद्दे डिस्कस हुए हैं तो कहीं से कहते हैं कि ये पर्सनल मैटर नहीं है, ये नेशनल नहीं नहीं इंटरनेशनल मैटर बन चुका है। खैर मैटर से याद आया कि टुवर्ड्स एंड गौतम, निमरत और इनका जो ग्रुप है ये भी टूटने की कगार पर आ चुका है, बिकॉज शालीन एक्चुअली मैं, मैं मुझे इस एपिसोड में शालीन के प्रति थोड़ी हमदर्दी पैदा हुई है, जिस तरीके से शालीन माफ़ी मांग रहा था। एंड आप माने या ना माने, शालीन इस कंट्रोवर्सी में ये जो लव ट्रायंगल बना इसमें शालीन इतना गलत है नहीं, क्योंकि यहाँ पर देखें एक जो इन्फैक्चुएशन कहिए या अट्रैक्शन कहिए, आकर्षण, इसकी शुरुआत जो है ना वो सुम्बुल की तरफ से ही हुई है। एंड मैंने मेरे रिव्यू में बार बार ये पॉइंट हाईलाइट करा है कि टीना और शालीन अगर बैठे रहते हैं तो सुम्बुल ज़बरदस्ती आ जाती है बैठने के लिए, और जबकि शालीन ने तो उसको फटकार भी दिया था ऐसे ऐसे करके, छोटी बच्ची की तरह आती रहती है, हो जाओ यहाँ से, तो उसमें लड़की में बिल्कुल सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है। इतना सुनने के बाद वो फिर से पहुंच गई थी और शालीन ने बार बार कहा था, हाँ शालीन की गलती एक थी कि आई थिंक लास्ट वीक की बात है या फिर इस वीक का मंडे, जब वो मेरी आशिकी बस तुम ही हो, तो उसने ज़ोर से हक कर लिया था उसने सुंबुल ने। अब ये चीज़ें बाहर आती हैं और क्या पता भाई सुंबुल के पिताजी को बोला हो कि भाई ये तो ये तो बहुत गलत लग रहा है ऐसा वैसा, तो यहाँ पर सुंबुल को बहुत अच्छी इमेज देने के चक्कर में शालीन और टीना को बलि का बकरा बना दिया गया है। टीना कुछ हद तक गलत आप बोल सकते हैं क्योंकि उसने ये चीज़ों को शुरुआत करी थी घर के कोने कोने में चुगली करना, लेकिन ये चीज़ तो सुंबुल को भी दिख रही थी और सुंबुल में इतनी अकल तो है कि टीना जो है उसकी वाइब हमको यहाँ बैठे बैठे दिख रही है कि टीना भारी नेगेटिव वाइब दे रही है और उसके बावजूद तुम वहाँ पर जाके चिपक जाती हो। इनफैक्ट वीकेंड के पहले जो एपिसोड था वहाँ पर तो ये टीना, सुंबुल और ये शालीन रात को ज़बरदस्त हग भी करते हैं। तो यहाँ पर तो मुझे यही लग रहा है कि शालीन जो है बेचारे को मंदिर का घंटा बना दिया है। हालांकि बेचारा शब्द निकल गया मेरे मुंह से फ्लो में, शालीन डिजर्व नहीं करता, लेकिन इस एपिसोड में ना उसको खाम खामे मंदिर का घंटा बना दिया है, सारा ब्लेम उसके ऊपर फोड़ दिया। और जो डॉक्टर के साथ बदतमीजी करी थी, ठीक है वो वहाँ पर गलत था, लेकिन गलत तो बाकी Contestant भी थे जो कि बाद में शालीन को जस्टिफाई करने लग गए थे। उन चीज़ों की तरफ सलमान खान ने कोई रुख नहीं दिखाया। हालांकि सलमान ने एक चीज़ तो काफ़ी अच्छी कही और ये चीज़ मैंने भी अपने रिव्यू में कही थी कि जब अर्चना को पुश मारा उसके बाद शालीन को लग गया कि भैया वो फंसने वाला है, सडनली उसने विक्टिम कार्ड खेल लिया था, स्मोक करना ओपनली, एंड जिस तरह से सुंबुल ने आग में घी डाला, यहाँ पर ये पॉइंट डेफिनेटली रेज होना चाहिए था कि सुंबुल तुम खुद को मेच्योर कहती हो लेकिन तुम बच्ची हो और तुमने बचपना किया था। शिव ने तुमसे ऐसा कुछ नहीं कहा था जो कि तुमने वहाँ पर चार बातें लगा करके शालीन को जड़ दी, और शालीन तो ऑलरेडी आग बबूला था, उसको तो वैसे भी कुछ समझ नहीं आ रहा था। शालीन यहाँ क्या कह रहा था कि उसका कुछ न्यूरोलॉजिकल ऐसा कुछ है जिसकी वजह से उसको एक अलग डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं जिस तरह से ये सुंबुल जो है इसने एक की चार लगा के सुना दी तो शालीन और ज़्यादा भड़क गया। ये पॉइंट यहाँ पर रेस करना चाहिए था, लेकिन नहीं, सलमान खान ने यहाँ पर चूंकि ये एपिसोड ही सुंबुल को एक सती सावित्री और एकदम मासूम भोली वाली प्योर हार्टेड बच्ची का जो इमेज है वो देने की कोशिश थी इस वीकेंड में, इसलिए जानबूझ करके सुंबुल के ब्लंडर को साइडलाइन कर दिया गया। गजनी मोड में चला गया था सलमान खान। इनफैक्ट इस कदर गजनी मोड में आ चुका था सलमान की, जो उसने पिछले सीजन में जो ब्लंडर करे थे वो भूल गए, उसके दिमाग से सारी चीज़ें निकल गई कि खुद यही सलमान खान ने नेशनल टीवी पर डॉक्टर को जलील किया था। और जैसा कि सलमान खान खुद कहते हैं वो मेगा स्टार हैं, वो एक ऐसी पर्सनैलिटी है जिन्हें लोग कॉपी करते हैं। जैसे कि सलमान खान ने बॉडी बिल्डिंग शुरू करी तो लोगों ने जिम जाना शुरू कर दिया। तो सलमान खान ने नेशनल टीवी पर जो ट्रेंड शुरू करा था डॉक्टर को, मेडिकल पेशे को बदनाम करने का, ट्रोल करने का, ह्यूमिलेट करने का, वही चीज़ तो यहाँ पर ये शालीन कर रहा है। लेकिन चूंकि शालीन एक कॉन्ट्रैक्ट में तो हाथ जोड़ करके बैठा रहा, आज वो नहीं बोला कि किसी का बाप मेरे को कुछ नहीं बोल सकता, मेरे पास पैनल ऑफ लॉयर्स हैं। हालांकि ये टोंट सलमान खान ने मारा था, बट फिर भी जिस तरीके से सलमान खान ने यहाँ पर सुंबुल को एक तरह से क्लीन चिट देने की कोशिश करी, सारा ठीक रहा, शालीन के ऊपर फोड़ दिया। शालीन इस कंट्रोवर्सी में इतना भी गलत नहीं है, अगर शालीन गलत है तो फिर सुंबुल भी उतनी ही गलत है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो शालीन के पापा को भी या फिर उनकी मम्मी या फैमिली से किसी को आना चाहिए, तब मैं चीज़ों को इक्वल मानूं, लेकिन नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। और ऐसा क्यों नहीं होगा? बिकॉज सुंबुल को वो किसी और पर्पज़ के लिए लाए थे, जैसे कि जय भानुशाली लास्ट ईयर का, उसको भी कितना भर भर के ट्यूशन दिए गए थे, लेकिन वो नहीं कर पाया तो नहीं कर पाया। एंड सुम्बुल का केस भी उसी ट्रैक पर जाता हुआ मुझे दिख रहा है। उसको कितना भी ट्यूशन देते हो वो करेगी वही जो उसको करना है, और क्या करना है, उसे शालीन और टीना के साथ ही रहना है। तो ये जो कल का एपिसोड जो एक घंटे का मोनोलॉग था सुम्बुल के पिताजी का, वो तो बर्बाद हो गया। टाइम बर्बाद, पैसा बर्बाद, सारी एडवाइस बर्बाद, क्योंकि आपकी लड़की ने आपकी एक भी नहीं सुनी। तो ये है मेरा रिव्यू आज रात के Bigg Boss 16 के एपिसोड का, जिसमें सिद्धार्थ मल्होत्रा अपनी फिल्म का Promotion करने आया था। मैं सोच रहा था यार ये लोग आ गए हैं, वेयर इज नोरा, नोरा कहाँ है? हर गर्मी लेकिन नहीं, नोरा तो झलक दिखला जा जज कर रही। अच्छा, मैंने 5-10 मिनट के लिए झलक दिखला जा भी देखा, क्या छमिया पंती करता है वहाँ पे करण जौहर। बीच में नागिन का मेरे को ना प्रोमो दिखा, भाई साहब नागिन का जो प्रोमो है या सीरियल देखकर नाग नागिन भी सुसाइड कर लेंगे। बताइए भाई, ए, ऐसे कर रही है वो फेकस भी, ऐसे कर रही फेकस भी, अरे ऐसे करके, ऐसे कौन सांप लड़ते हैं यार, लड़ते हैं ना। ठरकपंती बेचने वाली एकता कपूर के सीरियल में सांप भी ऐसे ही लड़ते हैं। आ, क्या बात है भाई, और ऐसे सीरियल को लोग देखते भी हैं। मैं सही बता रहा हूँ, मैंने ये जो नागिन 6 का थोड़ा सा प्रोमो देख लिया ना, फेकस भी का ऐसे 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 आओ ट्विस्ट करे जिंदगी है यही, या ये ट्विस्ट करते हैं या फिर सांप ऐसे लड़ाते हैं, भाई क्या ही बताऊं। ये देखने के बाद मुझे अपनी आंखें फिनाइल से धोने की ज़रूरत पड़ गई। खैर, यहाँ पर मैं ये वीडियो खत्म कर देता हूँ। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताइएगा। एंड जिस तरह से सलमान का सत्संग चल रहा था, सलमान काउंसलिंग कर रहे थे, उसके बारे में आपके क्या रिएक्शन है, सलमान के दोगलेपन के बारे में आपके क्या रिएक्शन है, कमेंट करके अवश्य बताइएगा। एंड आपने समय निकाला और ये वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you so much.